नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो एंटी चाइना सेंटिमेंट भारत में काफ़ी बढ़ चुका है। आपको, आपको मालूम होगा हाल ही में 59 चाइनीज़ ऐप्स को बैन किया गया, राइट? और उसके बाद कई सारे चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करने की बात चल रही है। पिछले कुछ दिनों की बात है जब भारत सरकार में, भारत सरकार ने चाइना से कुछ जो इंपोर्ट प्रोडक्ट्स आ रहे थे उनको पोर्ट्स पर रोका गया था। सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि anti China sentiment is at one of the highest level since a very very long time. इसी एंटी चाइना सेंटिमेंट को यूज़ करते हुए एलजी, जो कि एक साउथ कोरिया की कंपनी है, उसने फैसला लिया है कि वो अपने लोकल स्मार्टफोन प्रोडक्शन को 15 गुना से ज़्यादा बढ़ाने वाली है दिवाली के समय तक। सो एलजी यहाँ पे किस तरीके से इस पर्टिकुलर विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को यूज़ करेगी और यहाँ पर भारत की सरकार किस तरीके से एलजी की मदद करेगी और क्या एलजी का यहाँ पर ये करना भारतीयों के लिए सही है या नहीं, इन सभी चीज़ों के सवालों के जवाब आपके साथ मैं इस वीडियो में साझे करूँगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं, बट बिफोर दैट आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। StudyIQ एजुकेशन यहाँ पे आपको क्लिक करना है और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें so that you do not miss any important update from our channel. हाँ, अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। StudyIQ की ऐप के ऊपर UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स उपलब्ध है, जिसके थ्रू आप घर बैठ के भी तैयारी कर सकते हैं। सो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स को अवेल कीजिए। All right, so before we begin, मैं आपके साथ सबसे पहले India स्मार्टफोन का जो बेसिकली क्वार्टरली मार्केट डेटा है वो शेयर करना चाहता हूं। यहां पर अगर आप देखें 2019 के क्वार्टर वन से हम स्टार्ट होते होते हम अगर 2020 के क्वार्टर वन तक पहुंचते हैं, Xiaomi जो कि एक चाइनीज़ ब्रांड है वो तो हमेशा ही ऑलमोस्ट मानकर चलिए आप टॉप पर रहा है। यहाँ पे 29%, 28%, 26%, 27% और यहाँ पे 30%। उसके बाद अगर हम देखें सेकंड नंबर पर वीवो है जो कि अगेन 17% पे यहाँ पे नंबर 2 पर है, राइट, जो कि अगेन एक चाइनीज़ ब्रांड है। थर्ड नंबर पे आता है सैमसंग जो कि एक साउथ कोरियन ब्रांड है और फोर्थ और fifth number again are occupied by Chinese brands Realme and Oppo जो कि यहाँ पे 14% और 12% पे है। तो Xiaomi being the undisputed leader और उसके बाद टॉप 5 में जो आपके 4 स्मार्टफोन मेकर्स हैं वो चाइनीज़ हैं, लेकिन यहाँ पर क्योंकि एंटी चाइना सेंटिमेंट अब बढ़ रहा है तो एलजी जैसी कंपनीज सोच रही हैं कि हमारे लिए एक अच्छी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी, एक अच्छा अवसर यहाँ पे खुल गया है जिसको कि हमें यूज़ करना होगा। इनफैक्ट यही नहीं, अगर आप देखें Chinese smartphone brands put investments on hold in India amidst geopolitical tensions. तो जो यहाँ पे भू राजनीतिक तनाव चल रहा था दोनों देशों के बीच में, स्पेशली जो बॉर्डर पर चल रहा था At the Galwan Valley and the Pangong Tso Lake. तो इसी के चलते यहाँ पर चाइना के स्मार्टफोन ब्रांड्स, पर्टिकुलरली अगर हम बात करें Xiaomi, Vivo और Oppo की, ये काफ़ी बड़े निवेश करने वाली थी। इन्होंने भी अपने निवेश को होल्ड पर डाल दिया है एंड जिसके चलते यहाँ पर अगेन बाकी ब्रांड्स को लग रहा है कि हमारे लिए एक अवसर बन चुका है, राइट। यहाँ पर जो हमारी व्यापारियों का संगठन है, एक traders body Confederation of All India Traders, उन्होंने वित्त मंत्री को और टेलीकॉम मंत्री को और यहाँ पर जो वाणिज्य मंत्री हैं उनको लेटर लिखा है to investigate Chinese handset companies that make smartphones locally, specially from the data security and privacy point of view. देखिए, जब हमारी 59 ऐप्स को बैन किया गया था, 59 ऐप्स ऑफ चाइना को बैन किया गया था, तो हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद ने ट्विटर पे एक ट्वीट में कहा था कि इनको बैन करने का जो मेन रीज़न है वो है डेटा सुरक्षा और लोगों की गोपनीयता। हम इसको इसको प्रोटेक्ट करने के लिए इन ऐप्स को बैन कर रहे हैं। उसी चीज़ का मुद्दा उठाते हुए यहाँ पर ये ट्रेडर्स बॉडी ने बेसिकली इनको रिक्वेस्ट की है कि आप इसी दो चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन्वेस्टिगेट कीजिए, तफ्तीश कीजिए कि क्या चाइनीज़ हैंडसेट कंपनीज सेफ हैं जो कि भारत में आके स्मार्टफोन्स को बनाती हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ के चलते इन ब्रांड्स ने अपने निवेश को भी होल्ड पर डाल दिया है। और अब बात आती है regarding LG. LG basically sees a window of opportunity to come back into the Indian smartphone market. ये अभी रिसेंट न्यूज़ है, 5 जुलाई की न्यूज़ है जब LG ने ये फैसला सुनाया। और यहाँ पर LG ने क्या कहा है कि we are basically targeting the sub rupees fifteen thousand segment to claw back its way back in an industry now dominated by brands from China. तो 15,000 से कम कम के दाम के जो स्मार्टफोन्स होते हैं, हम उसके थ्रू भारत की इंडस्ट्री में दोबारा से अपना रास्ता बनाना चाहते हैं। LG कुछ समय पहले तक भारत में पॉपुलर हुआ करती थी इन द स्मार्टफोन मार्केट, लेकिन आज LG जो है वो हैवी अप्लायंसेज में ज़्यादा फेमस है, लेकिन स्मार्टफोन्स में LG का उतना ज़्यादा दबाव नहीं है, राइट। LG के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा, ये एक South Korean multinational electronics company है जिसका हेडक्वार्टर सियोल, जो कि साउथ कोरिया का कैपिटल है, वहाँ पर लोकेटेड है। LG के ये ट्विन टावर्स काफ़ी फेमस माने जाते हैं और ये सियोल में ही लोकेटेड है, राइट। अगर हम बात करें LG यहाँ पे क्या करने वाला है, LG is basically trying to scale up the production by 15%, 15 times by Diwali. कहने का मतलब LG के जो बेसिकली यहाँ पे लोकल कंट्री हेड हैं, उन्होंने कहा है कि अगर आज हमारी प्रोडक्शन एक्स टाइम्स है तो दिवाली तक पहुँचते पहुँचते हम अपने प्रोडक्शन को 15 टाइम्स, 15 टाइम्स एक्स इसको कर देंगे। और हम यहाँ पे PLI स्कीम के लिए भी जो है उसको अप्लाई करने वाले हैं। आपको बता दूं PLI स्कीम के लिए ऑलरेडी किन किन ने अप्लाई कर दिया है। PLI स्कीम के लिए फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन, डिक्सॉन, लावा और कार्बन। देखिए डिक्सॉन, लावा और कार्बन तो भारत के ही लोकल ब्रांड्स हैं। फॉक्सकॉन जो कि ताइवान का ब्रांड है, जो कि एप्पल के फ़ोन्स को मैन्युफैक्चर करता है, और विस्ट्रॉन भी एक बाहर का ब्रांड है, नॉन चाइनीज़ है, जिन्होंने PLI स्कीम के लिए रजिस्टर कर दिया है। यहाँ पर जो चाइना के ब्रांड्स थे ओप्पो और वीवो, इन्होंने अभी तक रजिस्टर नहीं किया था बिकॉज इनको ये चिंता थी कि अगर हमने मान लीजिए रजिस्टर कर दिया और कल को हमारी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे अटक गई due to anti China sentiment, तो काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है। Hence they have not yet registered for the PLI scheme. Coming back to the LG plan. So basically Advait Vaidya जो कि इनके बिजनेस हेड हैं, इन्होंने कहा है कि जब से एंटी चाइना सेंटीमेंट शुरू हुआ है तब से हमारे ब्रांड का जो सेल्स हैं वो लगभग 10 टाइम्स बढ़ चुकी हैं पिछले 2-3 महीने के अंदर, यानी कि पिछले 2 महीने से जब से बॉर्डर के ऊपर स्टैंड ऑफ चल रहा है, केवल उसी टाइम के अंदर अंदर 10 गुना से ज़्यादा हमारी सेल्स बढ़ चुकी हैं। The short term window of opportunity is big enough for us to enter the space and achieve scale. यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा है कि diverging from its global portfolio this year LG is building an India specific and India first product portfolio, यानी कि हम India को ध्यान में रखते हुए एक ऐसा पोर्टफोलियो तैयार कर रहे हैं जो कि विशेष तौर से India के लिए बनाया जाएगा to cater to unique consumer demands. तो जो यहाँ पे लोगों की आपूर्तियाँ हैं, जो, जो यहाँ पे लोगों की मांग है, उनको पूरा करने के लिए हम यहाँ पे यूनिक तौर पे India के लिए स्पेसिफिक पोर्टफोलियो तैयार करने वाले हैं। अगर हम आगे देखें, वो अपनी प्रोडक्ट लाइन को डाइवर्सिफाई और एक्सपैंड दोनों ही करने की सोच रहे हैं। यानी कि फ़िलहाल डाइवर्सिफिकेशन में वो लोग क्या कर रहे हैं, the company is targeting corporate sales and foraying into the tablet market by year end. यानी कि अभी तक तो हम केवल smartphones की बात कर रहे थे, लेकिन वो टैबलेट मार्केट में भी आने की पूरी पूरी तैयारी में है। और एक्सपेंशन में वो कह रहे हैं कि हम सब रुपीज़ टेन थाउजेंड कैटेगरी से लेके flagship सेगमेंट तक, यानी कि दस हज़ार से लेके चालीस हज़ार तक की रेंज में हम सभी तरह के फ़ोन्स को ऑफर करेंगे। इसी के लिए हमने लोकल चैनल्स को एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया है और हम उसी के थ्रू डिस्ट्रीब्यूशन भी करना शुरू करेंगे, online and offline. Tier 2 and tier 3 cities के लिए ऑफलाइन और टीयर 1 सिटीज़ के लिए ऑनलाइन उनका मेन मार्केटिंग मॉडल रहने वाला है, जिसको कि वो आगे जाके बढ़ाने वाले हैं। फर्दर प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए उन्होंने कहा है कि आज अगर एक्स यूनिट्स हैं तो अगस्त तक हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी 10 टाइम्स हो जाएगी एंड दिवाली तक हम 12 से 15 टाइम्स कैपेसिटी को बढ़ा देंगे। ये ग्रेजुअल धीरे धीरे बढ़ाया जाएगा बिकॉज अभी तक जो LG की मार्केटिंग कैपेसिटी थी या फिर प्रोडक्शन कैपेसिटी थी वो काफ़ी कम हो चुकी थी, बिकॉज ओवर द ईयर्स 2011 के बाद LG ने बेसिकली आप कह सकते हैं अपना जो मैक्सिमम शेयर था उसको गवा दिया था। इसके फ़ोन्स आ तो रहे थे लेकिन लोग इसको ख़रीदने में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे थे। अगर हम देखें LG इसमें क्या यूज़ करने वाली है या फिर हम कह सकते हैं भारत सरकार इसमें LG की किस तरीके से हेल्प करने वाली है, तो PLI स्कीम यानी कि product linked incentive scheme, Bharat सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए रुपीज़ 48,000 करोड़ की इंसेंटिव स्कीम को जारी किया था, जिसके थ्रू उन्होंने अनुमान लगाया था कि लगभग 20 लाख जॉब्स भी यहाँ पे जनरेट की जाएंगी 2025 तक। सो ना केवल ये मैन्युफैक्चरिंग के लिए, विनिर्माण के लिए, बल्कि रोज़गार के लिए भी काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। इसी स्कीम का फ़ायदा उठाते हुए LG ने ये कहा है कि हम इस स्कीम का फ़ायदा उठाएंगे और यहाँ पर जो गवर्नमेंट 4 से 6% का इंसेंटिव ऑफर करती है उसको यूज़ करते हुए हम अपनी प्रोडक्शन को यहाँ पर बढ़ाएंगे, right. So this is the plan which LG plans to follow. यहाँ पर LG का जो प्लान, जो बेसिकली मार्केट शेयर था देखिए, इनका जो मैक्सिमम मार्केट शेयर था वो 2011 में टच किया था विच वाज 7%, और 2011 से लेके आज 2020 में LG का मार्केट शेयर गिरकर हो चुका है 0.5%, which is very very low if you compare it with brands like Xiaomi and Vivo and Oppo. लेकिन अभी तक ये मान रहे हैं कि अब क्योंकि एंटी चाइना सेंटिमेंट काफ़ी ज़्यादा क्रिएट हो चुका है and if we depend on aggressive marketing across various channels and a credible non China option हम लोगों को प्रोवाइड करते हैं, तो हो सकता है कि हम आज की मार्केट में अपनी एक छाप जो है वो छोड़ सकेंगे। अंत में एक पॉइंट आता है, आपके दिमाग में भी आता होगा, मेरे दिमाग में भी आया था कि क्या LG रिलायबल है? तो जी हाँ, LG बिल्कुल रिलायबल है। अगर आप अमेरिका में देखें तो वहाँ पर जो टॉप ब्रांड्स हैं एप्पल, सैमसंग और LG, सो नंबर 3 पे आता है LG, और काफ़ी अक्सर लंबे समय से LG नंबर 3 पर ही है। अमेरिका में LG को काफ़ी माना जाता है और वहाँ के स्मार्टफोन मार्केट में भी LG की अच्छी पहचान है और अच्छा वहाँ पे उनका मार्क है। So if LG comes and the government is actually looking out for non China options, I think यहाँ पे LG का इंडियन मार्केट में आना एक बहुत अच्छा साइन हो सकता है। इसी के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। Thank you for listening, stay tuned.